चलिए friends, wireless Bluetooth karaoke mic को अनबॉक्स करके देख लेते हैं। ये एक बेहतरीन Bluetooth speaker भी है, तो चलिए देखते हैं। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का ब्लैक कलर का बेहतरीन बॉक्स हमें इसमें मिलता है, जिसमें रेड कलर की चेन दी गई है, आप देख सकते हैं। ये बेहतरीन बॉक्स है, तो ये आपके प्रोडक्ट को एक क्लासी लुक भी देता है। और ये ब्लैक बॉक्स बेहतरीन रबर मटेरियल के साथ आता है, जो कि मैट फिनिश में है। चलिए अभी इसे ओपन करके देख लेते हैं। ये देखिए, कुछ इस प्रकार की बेहतरीन पैकेजिंग में ये माइक्रोफोन मिलता है। चलिए इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें मिलती है ये हम देख लेते हैं। ये देखिए, एक ऐसा USB to micro USB cable हमें इसमें मिलता है। ये देखिए, ये इतनी लंबी साइज का आता है, आप देख सकते हैं। और इसे आप माइक के चार्जिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कोई भी अपना 5 वोल्ट का चार्जर लेके इसे चार्ज कर सकते हैं। चलिए इसे साइड में रख देते हैं। दूसरा हमें micro USB to 3.5 mm audio cable मिलता है, जो कि रिकॉर्डिंग के लिए यूज होता है। चलिए अभी इसे देख लेते हैं। ये देखिए, ये काफी लंबा आता है। चलिए इसे साइड में रख देते हैं। एक यूजर मैनुअल हमें इसमें मिलता है, तो इसमें पूरी इंस्ट्रक्शंस दी गई है, तो जिसे पढ़ के आप माइक कैसे यूज करना है और उसके लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस रखने हैं वो सब इसमें पढ़ सकते हैं। और अगर माइक के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आए तो ट्रबल शूटिंग भी आप इसमें पढ़ सकते हैं। और इसमें वारंटी कार्ड भी दिया गया है। चलिए इसे साइड में रख देते हैं। अभी हम माइक को देख लेते हैं। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का बेहतरीन माइक हमें इसमें मिलता है गोल्डन कलर का। ये अलग-अलग कलर्स में अवेलेबल है, जो कि ब्लैक और पिंक कलर का भी आता है, तो आप अपने हिसाब से कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। इसे Q7 mic भी कहा जाता है। चलिए अभी हम आपको माइक ऑन करके दिखाते हैं और इसे कैसे smartphone से पेयर करते हैं वो भी दिखाते हैं। उसके लिए आप अपने माइक को लीजिए और यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन दिया गया है, उसे दबाइए तो एक ऐसा साउंड आएगा। तो ये ऑन हो चुका है और यहाँ पे लाइट भी होगी, आप देख सकते हैं। उसके बाद आप अपने smartphone को लीजिए और smartphone में Bluetooth को ऑन कीजिए। smartphone में Bluetooth को ऑन करने के बाद अपने Bluetooth मेनू में जाइए।
उसके बाद यहाँ पे रिफ्रेश दबाइए। रिफ्रेश दबाने के बाद आपको नई ब्लूटूथ डिवाइस यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। ये देखिए Q7 लिखा गया है, तो इसका प्रोडक्ट नेम है Q7, तो वो यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद उसके दबाने के बाद ये अपने आप ही उसे पेयर कर देता है। ये देखिए कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट करने के बाद आप अपना कोई भी सॉन्ग इसमें प्ले कर सकते हैं। ये एक बेहतरीन ब्लूटूथ speaker के जैसे भी काम करता है और ये karaoke mic के जैसे भी आप इसे यूज कर सकते हैं। चलिए हम आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं। ये देखिए वॉल्यूम को आप यहाँ से भी घटा बढ़ा सकते हैं। तो सेम वॉल्यूम आप यहाँ से भी घटा बढ़ा सकते हैं जो यहाँ पे म्यूजिक लिखा हुआ है। ये देखिए यहाँ पे म्यूजिक लिखा गया है, तो ये म्यूजिक का वॉल्यूम आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं। ये देखिए, और यहाँ पे बाज और ट्रबल दिया गया है, तो बाज और ट्रबल आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं और म्यूजिक को यहाँ से कम कर सकते हैं। और ये जो वॉल्यूम दिया गया है वो माइक का वॉल्यूम दिया गया है। तो चलिए मैं आपको माइक का साउंड सुनाता हूँ। हेलो हेलो, ये आप नॉर्मल माइक का साउंड सुन रहे थे, ये विदाउट इको था। तो यहाँ से आप इको भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे स्विच दी गई है। चलिए इको के साथ हम आपको सुनाते हैं। हेलो हेलो, आप सुन पा रहे होंगे कि ये इको के साथ साउंड आता है। तो आप अपने कोई भी सॉन्ग इको के साथ भी गा सकते हैं और विदाउट इको भी गा सकते हैं। चलिए अभी हम आपको दूसरे फंक्शंस दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ तीन स्विच दी गई है, आप देख सकते हैं। तो आप कोई भी सॉन्ग अपने smartphone से प्ले करें। ये देखिए ये सॉन्ग चालू करने के बाद आप यहाँ से भी उसे कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे प्ले पोज का बटन दिया गया है, चलिए इसे पोज करते हैं। ये देखिए तो अपने आप ही ये पोज हो चुका है। अभी प्ले करते हैं तो यहाँ से भी आप प्ले पोज कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको नेक्स्ट सॉन्ग करना है तो यहाँ से आप नेक्स्ट सॉन्ग कर सकते हैं और यहाँ से आप प्रीवियस सॉन्ग कर सकते हैं। और यहाँ पे एक दूसरा बटन दिया गया है जो एंड्रॉयड और आईओएस के लिए है। तो अगर आप अपना smartphone एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं तो ये बटन को इस साइड पे रखिए, और अगर आईओएस वाला smartphone यूज़ कर रहे हैं तो इस बटन को ये साइड पे रखिए। ये बेसिकली बटन यूज़ होता है जब आप रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं, और रिकॉर्डिंग के लिए अगर आप एंड्रॉयड में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो इसे ये साइड पे रखना होता है, और अगर आईओएस पे रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो इसे ये साइड पे रखना होता है, तो ही ये आपके smartphone के सॉफ्टवेयर में वर्क करेगा। यहाँ पे नीचे की तरफ एक बड़ी साइज का यूएसबी स्लॉट दिया गया है, तो इसमें आप अपनी कोई भी पेन ड्राइव को इंसर्ट करके उसके सॉन्ग भी इसमें बजा सकते हैं।
यहाँ पे दो speaker दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। और अपने कोई भी कराओके सॉन्ग भी इसमें प्ले कर सकते हैं, तो उसके साथ आप अपने माइक में गाना गा सकते हैं। चलिए अभी हम आपको दिखाते हैं कि आप अपने smartphone में इसका रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं। उसके लिए पहले अपने माइक्रोफोन को लीजिए और यहाँ पे ऊपर की तरफ एक स्विच दी गई है, आप देख सकते हैं। अगर आप अपना smartphone एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे एंड्रॉयड की स्विच दी गई है, तो आप उसे इस साइड पे रखिए। और अगर आईओएस में आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो इस स्विच को ये साइड पे कर दीजिए, तो ये प्रॉपरली रिकॉर्ड करेगा। अभी रिकॉर्डिंग करने के लिए आप इसके साथ दिए गए माइक्रो यूएसबी टू 3.5 mm केबल को लेके यहाँ पे इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो चार्जिंग स्लॉट दिया गया है वहीं पे आप रिकॉर्डिंग के लिए भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसका माइक्रो यूएसबी एंड है, उसे आप यहाँ पे इंसर्ट कीजिए। और ये 3.5 mm केबल आप देख रहे हैं, उसे अपने smartphone के 3.5 mm ऑडियो जैक में इंसर्ट कीजिए। इसे इंसर्ट करने के बाद आप अपने smartphone का रिकॉर्डिंग ऐप ओपन कर लीजिए। रिकॉर्डिंग ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पे रिकॉर्ड का बटन दबाइए, तो आप जो भी बोलेंगे वो रिकॉर्ड होगा। और अगर आपने इसमें म्यूजिक चालू रखा रहेगा तो वो भी रिकॉर्ड होगा। चलिए हम आपको दिखाते हैं।
Hello hello hello.
अगर वो आप इको के साथ रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे इको का बटन दिया गया है।
Hello hello hello.
आप सुन सकते हैं ये इको के साथ साउंड आता है। चलिए अभी हम आपको रिकॉर्डिंग दिखा देते हैं।
Hello hello hello.
अगर वो आप इको के साथ रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे इको का बटन दिया गया है।
Hello hello hello.
ये सुनिए, ये पूरा रिकॉर्डिंग आप सुन सकते हैं। तो ये पूरा रिकॉर्डिंग आप इसमें भी सुन सकते हैं और अगर आप इसे निकाल देंगे तो अपने smartphone के speaker में भी सुन सकते हैं। तो ये केबल दोनों तरीके से यूज होगा। एक, अगर आप माइक में से smartphone में रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो भी आप इसका यूज कर सकते हैं, और अगर आप smartphone में से कुछ भी सॉन्ग विदाउट Bluetooth इसमें बजाना चाहते हैं तो भी आप इसका यूज कर सकते हैं। तो ये टू वे केबल के रूप में यूज होगा। चलिए अभी हम आपको दिखाते हैं कि आप अपने वायरलेस Bluetooth mic को कैसे चार्ज कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले अपने माइक को लीजिए और अगर वो ऑन है तो उसे ऑफ कर दीजिए। ऑफ होने के बाद यहाँ पे आपको माइक्रो यूएसबी सॉकेट दिखेगा, उसमें इसके साथ दिए गए ऐसे USB to micro USB cable को लीजिए और उसके माइक्रो यूएसबी एंड को यहाँ पे इंसर्ट कर दीजिए। ये देखिए, ऐसे इंसर्ट करने के बाद आपके पास पड़े हुए कोई भी 5 वोल्ट के यूएसबी चार्जर के साथ उसे कनेक्ट कर दीजिए।
और इसे कनेक्ट करने के बाद उसे चार्ज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे लाइट ऑन हो चुकी है, रेड लाइट, मतलब जब तक ये चार्ज होते रहेगा यहाँ पे रेड लाइट रहेगी और ये चार्ज हो जाएगा तो ये अपने आप ही बंद हो जाएगी। तो karaoke singing के शौकीनों को ये माइक ज़रा भी निराश नहीं करेगा। और अगर आप बेसिक सिंगिंग सीखना चाहते हैं और प्रॉपरली कराओके सॉन्ग पे अच्छे से गाना चाहते हैं तो इस प्रैक्टिस के लिए आप इस माइक्रोफोन को मंगवा सकते हैं, जो कि काफ़ी कम प्राइस में मिल जाता है और दूसरी बड़ी-बड़ी कराओके सिस्टम लेने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है। आप इस पे ही अपनी अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली किसी बेहतरीन अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.